बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Dil Se Fooducker. आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। तमाम उम्मत मुस्लिमा का ईद मुबारक। आज जो डिश हम बनाने जा रहे हैं वो है कलेजी। देखें, कलेजी और दिल आज हम बनाएंगे। विदाउट कलेजी और दिल इन चीज़ों के ईद का दिन बेकार है। सुबह का नाश्ता हमें करना है कलेजी के साथ। कैसे बनाई जाती है, इसको किस तरह सफाई किया जाता है, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं ईद की खुशियों को कलेजी के साथ। देखें जी, सबसे पहले कलेजी लेंगे, इसको कैसे साफ़ करना है, जो कि आपको नॉर्मली बाज़ार में या घर पे बनाते हुए लोग एक चीज़ मिस कर देते हैं, इसकी सफाई। कलेजी को जब भी आपने बनाना है इसकी सफाई करनी है। इसके ऊपर एक झिल्ली होती है, इसको आपको रिमूव करना है। इसको आप ऐसे उतार लें, इससे आपकी कलेजी में स्मेल, बास जो सी आती है, खून की हमक, वो नहीं आएगी और बनेगी भी बिल्कुल सॉफ्ट। ये देखें, ऐसे आपने इसको रिमूव कर लेना है, आराम से उतर जाती है। ये देखिए, बिल्कुल साफ हो गई, आराम से बिल्कुल जल्दी जल्दी इसको उतारने आपकी कभी भी स्मेल नहीं आएगी, बिल्कुल साफ हो गई। ये देखें, ये चीज़ें रिमूव कर लीजिएगा, ये हार्ड होती हैं, ये पकेंगी नहीं। देखें जी, बिल्कुल साफ़ हो गई है कलेजी, कोई झिल्ली नहीं है इसके ऊपर। अभी हम इसकी और सफाई करेंगे और इसके बाद हम इसके पीसेस करेंगे। चलते देखें, छोटे छोटे पीस कर लेंगे इसके। इस तरह आप इसको काट लें छोटे छोटे पीसेस में। अच्छा जी, कलेजी को अब साफ़ कैसे करना है, मैंने एक देचकी में पानी ले लिया तकरीबन एक जग। इसके अंदर हम कलेजी डाल देंगे, तकरीबन हाफ टी स्पून हल्दी, तीन से चार चम्मच विनेगर सिरका। अब हम इसको तकरीबन दस से पंद्रह मिनट तक इसको हम पकाएंगे, इसको बॉयल आने तक, ताकि इसकी जितनी भी गंदगी है, खून है, जो कुछ भी इसमें है वो साफ़ हो जाए। तो दस से पंद्रह मिनट का हम इसको टाइम देंगे। दस से पंद्रह मिनट में बॉयल होके ये रेडी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, बॉयल करने से कलेजी का पूरा जो कचरा था वो ऊपर आ चुका है पानी के। इसको हम साफ़ कर लेंगे। देखिए इस तरह इसको साफ करेंगे। देखिए बिल्कुल कलेजी साफ हो गई। अब हम इसको निकाल लेंगे, पानी बिल्कुल वेस्ट कर देंगे। कलेजी को हम निकाल लेंगे एक सेपरेट प्लेट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी कलेजी बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे ऑयल। ये दो अदद प्याज हैं जो मैंने ग्राइंड कर ली हैं, दरमियाने साइज़ की दो अदद प्याज मैंने ग्राइंड कर ली हैं, वो ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह हम भूनेंगे। इसको हम लाइट ब्राउन करेंगे, उसके बाद बाकी मसाले ऐड करेंगे इसमें। प्याज हमारा तकरीबन ब्राउन हो चुका है। अब इसके अंदर दो खाने के चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छी तरह दोनों को फ्राई करेंगे।
मसाला हमारा भुन चुका है। इसके अंदर हम एक ग्राइंड हुआ हुआ टमाटर डालेंगे। एक अदद मैंने ये ग्राइंड कर लिया है टमाटर, वो ऐड करेंगे। मसाले इसमें ऐड करेंगे। तकरीबन हाफ टी स्पून गरम मसाला है, एक टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून हल्दी, फुल टेबल स्पून लाल मिर्च। ये सारे मसाले ऐड कर देंगे। भूनेंगे अच्छी तरह। मसाले को अच्छी तरह भून लेना आपने। Kaleji हमारी तकरीबन फिफ्टी परसेंट डन है। Kaleji को खाली हमने इसमें डाल के दम लगाना है। मसाला अच्छी तरह भून लें। जी मसाला भुन चुका है, ऑयल ऊपर आ गया है। इस स्टेज पर हम इसके अंदर दो हरी मिर्चें ऐड करेंगे, वो भूनेंगे। Kaleji ऐड करेंगे अब हम। Kaleji को भून लेंगे थोड़ा सा। इस स्टेज पे तकरीबन हम एक कप दही ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
Kaleji को पकाने के लिए कभी भी इसके अंदर पानी ऐड नहीं कीजिएगा और नमक भी कभी ऐड नहीं कीजिएगा। इसको अब हम हल्की आंच पे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए दम पर रखेंगे। जी बिस्मिल्लाह। कलेजी जो सी है तकरीबन हमारी डन हो चुकी है। दम अब खोलेंगे। इस स्टेज पर मैं आपको दो मेन चीज़ें बताऊंगा। इसके अंदर हम ऐड करेंगे अब नमक, तकरीबन हाफ टेबल स्पून नमक है। और इस डिश की जान कसूरी मेथी, ये आपने डालना नहीं भूलना। कसूरी मेथी ऐड करेंगे, अच्छी तरह भून लेंगे अब इसको। कलेजी में नमक सबसे एंड में इसलिए डाला जाता है ताकि कलेजी सख्त ना हो। ये अभी बिल्कुल नरम, बिल्कुल मलाई जैसी बोटी बनी है इसकी। दो से चार मिनट के लिए दम पे रखेंगे ताकि मेथी खुशबू इसमें आ जाए। उसके बाद आप नोश फरमाएँ इसको।